फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F15 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के साइड वाले power button को दबाए बिना आप अपने फ़ोन को switch off कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन के साइड वाले power button को दबाए बिना फ़ोन को switch off कर सकते हैं कैसे। इसके लिए मोबाइल फ़ोन का आपको ना सेटिंग का पेज ओपन करना है। सेटिंग के इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एक्सेसिबिलिटी। एक्सेसिबिलिटी पे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है नीचे की साइड इंटरेक्शन एंड डेक्सटेरिटी। इस ऑप्शन को आपको टैप करना है, इंटरेक्शन एंड डेक्सटेरिटी, ठीक है। अब देखिए इस वाले पेज में आपको ये ऑप्शन मिलता है असिस्टेंट मेन्यू। असिस्टेंट मेन्यू के जो सामने वाला बटन है इसे आपको ऑन नहीं करना है, आपको असिस्टेंट मेन्यू जो लिखा हुआ है इसके ऊपर ही आपको टैप करना है। तो आपका असिस्टेंट मेन्यू का पेज आता है। इस पेज में आपको सबसे ऊपर ये ऑफ के सामने वाला बटन को टैप करके ऑन करना है। तो इस बटन को टैप करेंगे तो आपका एक ये पेज आता है। इस पेज में आपको नीचे अलाउ का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, अलाउ, ठीक है। तो आपका ये जो बटन है इसके सामने वाला ये ऑन हो जाता है और जैसे ये बटन ऑन होता है तो आपकी फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर एक ये बटन आपका शो हो जाता है। आप देख सकते हैं इस बटन को मैं उंगली से दबा के कहीं पर भी इसे रख पा रहा हूँ, ठीक है। तो ये बटन आपकी फ़ोन की स्क्रीन पे सभी जगह पे आपको दिखाई देगा। अब आपको करना यह है कि आपको इस बटन को है ना टैप करना है, ठीक है। तो ये बटन टैप करेंगे आपका एक छोटे पेज में बदल जाता है ये। तो आप इस पेज को ना लेफ्ट और राइट ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। इस पेज में और भी काफ़ी सारे ऑप्शन होते हैं। अब आपको इस वाले पेज में ना ये ऑप्शन है power off मेन्यू का, power off मेन्यू का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। तो आपका इस तरीके से पेज ओपन होगा। इसमें आपको ये जो ऑप्शन है power off का, power off पे टैप करेंगे तो इससे आपका फ़ोन जो है switch off हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक तरीका मैंने आपको बता दिया है मोबाइल फ़ोन के साइड वाले power button को दबाए बिना फ़ोन को switch off करने का तरीका, ठीक है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में दी हुई जानकारी अच्छी लगी तो इस सेटिंग का आप अपने फ़ोन में ज़रूर यूज़ करके देखिए, ठीक है।